नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 26 जनवरी 2021 मंगलवार का दिन है और पौष मास शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है। नक्षत्र है आद्रा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के बयालीस मिनट से लेकर बारह बज के चालीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह छह बजकर पच्चीस मिनट पे और चंद्रमा मिथुन राशि पे गोचर कर रहे हैं। आज के जो अशुभ समय होगा वह शाम चार बजकर पंद्रह मिनट से लेकर शाम छह बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि वाले जातकों, आज ये तीन घटना होकर रहेगी। आज आपको, क्योंकि आज के दिन थोड़ा सा भारी है, इसलिए थोड़ा सा संभल के चलने की आवश्यकता होगी। आज आपके करियर में कुछ लोगों के साथ मतभेद उभर सकते हैं, जो कुछ पहले आपके काम से जलते थे या आपके काम की सराहना आपके बॉस करते थे और उनको बुरा लगता था, या आपके पद प्रतिष्ठा मान सम्मान को लेकर कोई आपसे जलता था या विरोध करता था आपके स्टाफ ऑफिशियली वर्क के यानी माध्यम से, तो वहाँ पर थोड़ा सा आपको सतर्क रहने की आवश्यकता होगी। और मिथुन राशि के जातकों, अगर आप कोई भी काम करते हैं आज तो थोड़ा सा धैर्य पूर्वक ले, कोई भी काम में जल्दबाजी ना करें। हालांकि आज स्टूडेंट के लिए कामयाबी से भरा रहेगा, स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छा समय रहेगा, पढ़ाई में मन लगेगा और जो पढ़ाई कर रहे हैं वो याद भी रहेगा और अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा आज। लेकिन अपने मेहनत पे कोई कमी ना आने दे मिथुन राशि के जातकों आज के दिन, इसका आपको फायदा होगा अगर आप मेहनत करते हैं तो। दोस्तों, करियर में जहां आप नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, वहां अपने बॉस को खुश करके और उनसे सारी सलाह लेकर अगर काम करते हैं तो स्टाफ के लोग कितना भी आपके जलें, आप कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। बस अपने यानी काम पर फोकस बनाए रखें और आपके जो उच्च अधिकारी हैं उनको साथ लेकर चलें। बिजनेस व्यापार को लेकर अगर बात करें तो मिथुन राशि के जातकों, आज आपके बिजनेस व्यापार में यानी धन का लाभ तो दिखाई दे रहा, लेकिन धन के नुकसान के भी योग बने हुए हैं, यानी धन खर्च होते हुए नजर आएंगे। अजनबी लोगों को बिल्कुल भी आज पैसे उधार बिल्कुल ना दे और मिथुन राशि के जातकों आज किसी पर भी भरोसा ना करें अजनबी व्यक्ति पर। और धन के मामले पे अगर आप आज निवेश करने की सोच रहे हैं तो यह समय आपके लिए उचित नहीं है, बल्कि आज आप रुक कर करिए, धैर्यपूर्वक, यानी कि किसी भी काम में जल्दबाजी ना करें। मिथुन राशि के जातकों, किसी से भी आज पैसा उधार ना लेना है और ना देना है। आप लोन वगैरह अगर लेने की सोच रहे हैं तो आज के दिन टाल दें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर आज आप पैसा देते हैं, चाहे खास कोई आपका रिश्तेदार हो या कोई आपका खास करीबी है, अगर आप देते हैं तो रिश्ते में खटास आ सकती है पैसे की वजह से। इसलिए थोड़ा सा किसी को बिल्कुल ना दें और इंतज़ार करें, धैर्य करें और उचित समय का यानी इंतज़ार करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। मिथुन राशि के जातकों, आज आपको हर काम में प्लानिंग के तहत ही करना है, प्लानिंग करके ही करें।
और भविष्य में बेहतर रिजल्ट देखने के लिए आपको धैर्यता यानी धैर्य और सहनशीलता, ये दो चीज़ आपको बहुत आवश्यक है रखने के लिए। मिथुन राशि के जातकों, आज आपके कार्य क्षेत्र पे आज आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आप ध्यान देते हैं तो लाभ डबल हो सकता है, क्योंकि जो सोच रहे हैं वो पूरा तभी होगा जब आप अपने कार्य क्षेत्र पर पूरी तरह से मन लगाकर ध्यान देंगे। हालांकि आज आपके मन में कन्फ्यूजन जैसी स्थिति बनी रहेगी, इसमें कोई भी फैसला लेने से आपको दिक्कत आ सकती है। आज के दिन मिथुन राशि के जातकों को किसी अप्रिय व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है और आप अगर नौकरी करते हैं तो देखिए करियर में सफलता तो मिलेगी, लेकिन प्रतिस्पर्धा बनाए रखिएगा और यही आपके लिए मुनाफा का कारण भी होगा। और बॉस को आप यानी बॉस से अच्छे संबंध रखिए, बोलचाल का तरीका बदलना होगा आज के दिन मिथुन राशि के जातकों। अगर विदेश संबंधी कोई कार्य करते हैं या फिर कोई कार्य आपका अटका हुआ है तो वो भी अब आपका एकदम थोड़ा सा रुक कर या धैर्यतापूर्वक सहनशीलता से काम लेंगे तो ज़रूर अच्छी खुशखबरी मिल सकती है। और अगर आप लोन वगैरह लेने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल आज के दिन टाल दें तो अच्छा रहेगा। हालांकि आज आपके बढ़े हुए खर्चों को थोड़ा सा नियंत्रण करने की आवश्यकता होगी, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा मिथुन राशि के जातकों को खर्चा करना आगे चल के परेशानी में डाल सकता है। हालांकि धन आएगा, लेकिन फिर भी आपको ज़्यादा निवेश करने की आवश्यकता नहीं है, आपका काम चलेगा, रुकेगा नहीं। और जीवन में जो परेशानियां चली आ रही हैं उन परेशानियों को सॉल्व करने के लिए आप अपने घर परिवार का मदद ले सकते हैं। हालांकि इम्पोर्टेंट लोगों से उठना बैठना हो सकता है, लेकिन जैसा हमने कहा कि नौकरी में आप यानी कि जहां आप ऑफिशियली वर्क काम करते हैं तो आप वहां पर अपनी वाणी का सही प्रयोग करें, किसी से विवाद ना करें। और बिजनेस व्यापार में भी चाहे आप अपने पार्टनरशिप के साथ व्यापार कर रहे हैं, साझेदारी के साथ, या आप कहीं यानी कि कोई भी आपके साथ जुड़ा हुआ है आपके व्यापार में, तो आप उनसे टकराव या विवाद की स्थिति ना पैदा करें, नहीं तो दिक्कतें आ सकती है, क्योंकि आज के दिन थोड़ा सा भारी दिख रहा है। मिथुन राशि के जातकों को लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से आज दूरी बनाए रखें, क्योंकि आज आपको नुकसान हो सकता है। और अगर हम बात करें घर परिवार की तो देखिए मिथुन राशि के जातकों को घर परिवार का सहयोग और सपोर्ट आपको उत्साह देगा और आत्मबल में वृद्धि देखने को मिलेगा, आपके कॉन्फिडेंस में वृद्धि देखने को मिलेगा आज के दिन, क्योंकि परिवार का सपोर्ट मिल रहा है और उन्हीं के बल से आज आपको काम करने में थोड़ा सा मज़ा भी आ रहा है। मिथुन राशि के जातकों सेहत को लेकर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। सेहत में आपको स्किन के संबंधी पेट की समस्या या सर दर्द में परेशानी हो सकती है। अगर आप वाहन भी चलाते हैं तो थोड़ी सी सावधानी बरतें, वाहन चलाते समय नियंत्रण में रखें, ज़्यादा स्पीड में ना चलाएं। अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं रोड वगैरह में तो भी आप सावधानी पूर्वक चलें। और अगर आप किसी के साथ ड्राइविंग यानी चल रहे हैं तो आपको थोड़ा सा धीरे धीरे चलने की सलाह दी जाती है, क्योंकि आज आपके पैरों में भी चोट चपेट लगने की संभावना है, मोच हो सकता है या कमर में दर्द हो सकता है। यहाँ पर मिथुन राशि के जातकों को घर परिवार का सपोर्ट मिल सकता है।
जीवन साथी की बात करें तो मिथुन राशि के जात को जीवन साथी का सपोर्ट आपको जरूर मिलेगा और जीवन साथी के सपोर्ट से कुछ इंपॉर्टेंट काम भी पूरे होते नजर आएंगे। मिथुन राशि के जातकों आज जीवन साथी के साथ घुल मिल के रहने का मौका मिलेगा। काफ़ी समय बाद उनसे मुलाकात हो रही है और एक दूसरे के करीब रहेंगे और कुछ मन की बातें जानेंगे और आप कुछ नए प्लानिंग करते हुए नजर आएंगे। हालांकि कुछ मतभेद हो सकते हैं आपसी घरेलू कुछ मामलों की वजह से। घरेलू मामलों की वजह से आपस में थोड़ी सी दूरियां बन सकती है, लेकिन फिर भी इस दूरियों को आप संभालने की आवश्यकता है और आपको इन दूरियों को नज़दीकी में बदलने के प्रयास करना चाहिए। मिथुन राशि के जात को लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ में थोड़ी सी अनबन चल सकती है, थोड़ी सी परेशानियां चल सकती है, क्योंकि हमने पहले कहा है कि आपके लिए ये तीन घटना होकर रहेगी। तो पहले तो आपको किसी से विवाद नहीं करना है और लव पार्टनर के साथ अनबन बिल्कुल ना करें, क्योंकि उनके साथ अनबन करना आपके लिए नुकसानदायक है। और जीवन साथी से भी बिल्कुल ना अनबन करें और आप अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान दें। किसी को भी आज पैसा ना दें ना लें, क्योंकि पैसे देने लेने से आपके शत्रु भी बन सकते हैं, आपके विरोध भी कर सकते हैं, क्योंकि पैसा मांगने पर वो आपसे नाराज होंगे और आपसे विवाद भी खड़ा कर सकते हैं। शत्रु विरोधी गतिविधियों से सावधानी बरतें। आज के दिन मिथुन राशि वाले जात को कोर्ट कचहरी का मामला चल रहा है तो सावधानी बरतें। स्टूडेंट के लिए हालांकि आज आप कामयाबी से भरा रहेगा, लेकिन मेहनत और फोकस दोनों चीज़ बना के रखनी है अपने पढ़ाई के मामले में। और कुछ ऐसे व्यक्तियों से मुलाकात हो सकती है जो आपके कार्य क्षेत्र में मददगार साबित हो सकते हैं। तो मिथुन राशि के जात को आज आपका शुभ रंग रहेगा हरा, भाग साथ निभा रहा आपका, यानी कि सेवेंटी परसेंट। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनि।